हलो फ्रेंड्स वेलकम बैग तो माई न्यू ब्लोग वीडियो तो दोस्तो आज का ब्लोग बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है दोस्तो आज फिर में और लॉकी आये हुए है ब्यासी पूल पर जाने के लिए देख सकते हैं यह ब्यासी पूल का रास्ता है इधर से दोस्तों ही धीरे-धीरे आये हैं चालिस के स्पीड में तो अभी लॉकी को खाना खाने में कुछ दिकत है तो इसके लिए थोड़ा ट्रेंस नाइज है इसलिए बोल लेगा नहीं अभी और दोस्तों अभी हम लोग थोड़ा इधर ही है पूल से कुछ दिर पहले हैं देख स आरसाओ दोस्तों फाइनली हम लोग पहुच गए हैं वालिया बे आसी पूल पर देख सकते हैं दोस्तों तो फाइनली हम लोग पहुच गए हैं बलिया के बे आसी पूल पर दोस्तों आज हम लोग आये हैं तो देखें पानी काफी गंगा नदी में पूरा गंगा मया के जो यह है पूरा देख सकते हैं सब ब्रीक्ष और जहां तक नजर जा रही है कि वाल पानी ही पानी हैं दोस्तों चाहें इस तरफ देखिए चाहें इस तरफ देखिए यह पैंड जो है आधा से अधिक ढूब गये हैं जो की हमेसा इधर सुखार हुआ हुआ का मतलब रहता ठाथा और दोस्तों है आप लोग को इस पूल की बारे में Do पूल लगभग ठाई किलोमीटर लंबा है पूल और दोस्तों इसको बनाने मेरे ख्याल से दो तिन सो परो रुपिया लगिये गया होगा काई से कि पूल पूरा भी आए थी है देखने में बहुत यहां काफी लोग हमेशा हम लोग उधर से आ रहे थे तो काफी लोग अपना वीडियो बना रहे थे हां हम वीडियो बना रहे थे एक बायल के हाम लोग का वीडियो डिलेट कर दिजिये तो हम वह वीडियो सीन में नहीं टाले नहीं आप लोग देखते कि भाई हम लोग का वीडियो डिलेट कर दीजिए तो हम वह वीडियो सीन में नहीं डाले नहीं तो आप लोग देखते नहीं तो मतलब की वहाँ पूल पर बैठ कर टिंग डिंग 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 अपना वो प्यार कर रहे थे तो छोड़िया हम किसी और के बारे में बात जिला के तो काफी लोग है मतलब लगभग सभी लोग ही यहां आये होंगे बाहरी जिला से कौन-कौन स्कूल पर आये हैं कमेंट में पर जरूर लिखेगा और अभी बतलाईएगा कि किस जिला से मेरी वीडियो आप देख रहे हैं क्योंकि हमारा वीडियो का रीच पूरा कितलों किसी बीडि यहां का माइनस में चला गया है तो आप लोग कमेंट में यहीं सब जरूर बतलाईगे और दीपका को किसी बात का टेंशन है यह पूछते हैं बोलो भाई आपना शेर हमारे दोस्तों से करो नहीं करना चाहोगे इसको कि एक प्राइबेट है दोस्तों इसका बात जो कि शेर नहीं कर सकता है और आप लोग समस सकते हैं क्या ही बोलें बहुत जिंदगी में उतराव चड़ाव होत रहता है इसे घबराना नहीं चाहिए क्योंकि मरने के बाद जलने का भी एसास नहीं होता है तो आज के ब्लोग यहीं खतम करते हैं फ़लिया ब्यास से पूल पर मिलते हैं किसी नहीं इंट्रेस्टिंग ब्लोग के स है